नमस्कार मित्रों, फिर हम, फिर आप, फिर हमारा janta kavi darbar. लेकिन इस बार की बढ़ा रही है शान दो महिलाएँ भी, क्योंकि आज का कार्यक्रम समर्पित है नारी महिला सम्मान के लिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। इन दोनों को और देश और दुनिया की सभी महिलाओं को बहुत बहुत मुबारक हो। और आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान मेरे बाईं दाईं ओर बैठे हैं gulshan madaan, कैथल से आए हैं और स्टेट बैंक के मैनेजर हैं, लेकिन गीत कहते हैं, गज़ल कहते हैं, दोहे कहते हैं, मुक्तक कहते हैं और हमेशा खोए रहते हैं ख्यालों में, लेकिन आज मिले हैं कई सालों में आपके साथ रूबरू होने के लिए, अपनी बात कहने के लिए। हरियाणा साहित्य अकादमी ने इनको सम्मानित किया है, इनकी गज़लों को दूसरे गायक गा रहे हैं, लेकिन आज हमारे बीच हैं तो हम इनसे जानते हैं कि आज ये क्या सुना रहे हैं। gulshan madaan जी।
शुक्रिया शुक्रिया विद्यार्थी जी। आज महिला दिवस है। मैं महिलाओं के सम्मान में, नारी के सम्मान में दो गज़लें पेश कर रहा हूँ।
जी।
आप देखिए नारी का क्या स्थान है। गज़ल का मतलब है, मुझे होता है ये एहसास घर में, मुझे होता है ये आभास घर में, बिना औरत नहीं कुछ रास घर में।
जी।
मुझे होता है ये आभास घर में, नहीं औरत बिना कुछ रास घर में।
हम्म।
और व्यथा रोटी की हो या आस्था हो, व्यथा रोटी की हो या आस्था हो, वही रखती है बस उपवास घर में।
वाह वाह वाह, बहुत खूब, वही रखती है।
व्यथा रोटी की हो या आस्था हो, वही रखती है बस उपवास घर में। और कोई त्योहार हो कोई खुशी हो, कोई त्योहार हो कोई खुशी हो, कोई त्योहार हो कोई खुशी हो, नहीं औरत बिना उल्लास घर में, नहीं औरत बिना उल्लास घर में।
हम्म। वाह वाह वाह, बहुत खूब, सच है।
है इनसे प्रेम हर घर का सलामत, है इनसे प्रेम हर घर का सलामत, इन्हीं से है फकत विश्वास घर में।
हम्म। वाह।
और एक शेर देखिए, पुरुष वो लिख नहीं सकता कभी भी, पुरुष वो लिख नहीं सकता कभी भी, लिखा नारी ने जो इतिहास घर में, लिखा नारी ने जो इतिहास घर में।
वाह। हम्म।
और आखिरी शेर के लिए ध्यान चाहूँगा minakshi मैडम आपका खास तौर से, लखन के जंगलों से भी था मुश्किल, लखन के जंगलों से थे, से लखन के जंगलों से भी था मुश्किल, जो उर्मिल ने सहा वनवास घर में, जो उर्मिल ने सहा वनवास घर में।
वाह।
फिर से पढ़ बहुत ही सुंदर।
और लखन के जंगलों से भी था मुश्किल, जो उर्मिल ने सहा वनवास घर में।
हम्म। बहुत खूब।
और आखिरी शेर देखिए, वो माँ बेटी हो या हो बहन बीवी, वो माँ बेटी हो या हो बहन बीवी, है घर का इनसे ही एहसास घर में, है घर का इनसे ही एहसास घर में।
वाह। बहुत खूब।
मैं दूसरी गज़ल <clears throat> नारी की व्यथा को लेकर कह रहा हूँ।
हम्म।
नारी ने कई पीड़ाएं भोगी हैं, लेकिन एक पीड़ा वो निरंतर भोग रही है। घर की गृहस्थी में किस तरह की उसे मुश्किलें होती हैं। एक पत्नी अपने पति को खत लिख रही है, उस खत के माध्यम से मैं बात करना चाहूँगा।
जी।
स्वागत है।
पत्नी पति को खत लिख रही है जो प्रदेश में है। खत लिखा खुश खत के साथ, लेकिन कुछ शिद्दत के साथ।
हम्म।
क्या बात।
कोई अच्छी खबर नहीं है, तुम पढ़ना हिम्मत के साथ।
वाह।
बहुत अच्छा।
माँ की हालत भी पतली है, बापू की हालत के साथ। और देवर धुत पड़ा रहता है, जाएगा इस लत के साथ।
हम्म।
देवर धुत पड़ा रहता है, जाएगा इस लत के साथ। और डिग्री तो लाया है बड़का, नौकरी है रिश्वत के साथ।
क्या बात।
छुटका अब रहता है हरदम आवारा दलपत के साथ।
हम्म। हम्म।
और मुनिया फर्स्ट रही बस्ती में,
अच्छा है।
हम्म।
एक अच्छी खबर है, मुनिया फर्स्ट रही बस्ती में अट्ठासी प्रतिशत के साथ। सोचूं इसकी शादी कर दूं लड़का देख पखत के साथ।
हम्म।
गली गली में खड़े लफंगे देखें बदनीयत के साथ।
बहुत खूब बहुत
और गंगा राम ने ब्याह दी बेटी बूढ़े बदसूरत के साथ।
हम्म।
और रधिया कल कुएं में कूदी, रधिया कल कुएं में कूदी लुटी हुई इज्जत के साथ।
जी। हम्म।
आज इलेक्शन जीत गया फिर दुर्जन सिंह बहुमत के साथ।
हम्म।
और घर की हालत भी मत पूछो, घर की हालत भी मत पूछो, जिंदा हूँ जिल्लत के साथ।
अच्छा व्यंग्य अच्छा।
घर की हालत भी मत पूछो, जिंदा हूँ जिल्लत के साथ। और अब के मनी ऑर्डर नहीं आया, कब तक इस गुर्बत के साथ।
हम्म।
चंद दरारें दीवारों में, मुंह खोले हैं छत के साथ।
वाह, क्या तरीका है कहने का, क्या कहा, खूब वाह।
चंद दरारें दीवारों में, मुंह खोले हैं छत के साथ। और घर की नीलामी का नोटिस आया है मोहलत के साथ। अब के फसल बहा गई बारिश, अब के फसल बहा गई बारिश, कौन लड़े कुदरत के साथ। हाल पूछने कौन आएगा, हाल पूछने कौन कौन आएगा, सब रिश्ते दौलत के साथ।
बहुत अच्छा।
हाल पूछने कौन आएगा, सब रिश्ते दौलत के साथ। और मैं तो मंदिर में लड़ाई,
बहुत अच्छा।
हम्म।
मैं तो मंदिर में लड़ाई पत्थर की मूरत के साथ।
हम्म, क्या बात है।
बिजली दूध किराने का बिल, बिजली दूध किराने का बिल भेज रही हूँ खत के साथ। मर्द गया परदेस ना जाने, मर्द गया परदेश न जाने क्या बीती औरत के साथ।
वाह वाह वाह, क्या बात है,
मर्द गया परदेश न जाने क्या बीती औरत के साथ।
क्या बीती औरत के साथ।
और अब तो वापस आ भी जाओ, अब तो वापस आ भी जाओ, रोटी है किस्मत के साथ, रोटी है किस्मत के साथ, रोटी है किस्मत के
हम्म।
बहुत खूब।
साथ। शुक्रिया।
तो जनाब ये थे gulshan madaan जो बता रहे थे कि घर का इतिहास लिखती है औरत। ये अलग बात है कि नारी की व्यथा कथा को लिखा है एक पुरुष ने, जिन्हें कहते हैं gulshan madaan. लेकिन श्रीमान मैं आपको बता दूं कि इस कार्यक्रम में कई ऐसे कवि भी भाग ले रहे हैं जो आपको नज़र नहीं आ रहे हैं। अब हम रघुविंदर यादव जी को बुला रहे हैं जो इस समय नारनौल में हैं, लेकिन उनकी कविता हम आपको पढ़ के सुना रहे हैं क्योंकि उन्होंने इस कार्यक्रम में इस रूप में शामिल होना स्वीकार किया है। तो मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने दोहे लिखे हैं और उन्होंने कहा है कि संसद में होती रही,
संसद, हाँ हाँ बिल्कुल ठीक,
रघुविंदर जी को आप बात दे सकते हैं कि संसद में होती रही महिला हित की बात और थाने में लुटती रही इज्जत सारी रात।
वाह वाह वाह, अच्छा है, अच्छा व्यंग है भाई,
ये वाहवा जो है उनकी, उनके दोहों के लिए है, इस घटना के लिए नहीं, आप समझें प्लीज़।
बिल्कुल
नारी पूजन दे, पूजक देश में, नारी पूजक देश में है नारी लाचार। हमें देखिए कि हम कैसे लोग हैं कि हमें ज्ञान चाहिए तो माँ सरस्वती की वंदना करते हैं, धन चाहिए तो लक्ष्मी की पूजा करते हैं, शक्ति चाहिए तो माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, लेकिन दुर्गा के, शक्ति के, सरस्वती के, लक्ष्मी के रूपों की हम क्या इज्जत करते हैं, कितनी करते हैं, और क्यों हम ब्रेकिंग न्यूज़ में ऐसी ऐसी खबरें चलाते हैं, गैंग रेप के समाचार क्यों आते हैं, ये सोचने की बात है। अब देखें क्या कहा उन्होंने कि नारी पूजक देश में है नारी लाचार, हत्या शोषण अपहरण भरे पड़े अखबार। और जिस बेटी के जन्म पर मातम था हर ओर, जिस बेटी के जन्म पर मातम था हर ओर, उसने बढ़कर छू लिया नभ का अंतिम छोर।
बेशक, वाह, बहुत खूब खूब है जी, बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसी कल्पना चावलाओं को हमारी ओर से, जनता टीवी की ओर से, janta kavi darbar की ओर से और हम सभी कवियों की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आगे बढ़ रही हैं महिलाएं और अब हम चलें जयपुर की ओर। जयपुर से आए हैं किशोर, जो अपना कौशल दिखाएंगे महिलाओं के प्रति, उनके मन में क्या-क्या भाव हो रहे हैं, उपज रहे हैं, वो बताएंगे kishor koshal जी।
नमस्कार। मैं एक मुक्तक समर्पित करता हूँ आज की महिलाओं को, हालांकि मैं श्रृंगार ही लिखता हूँ कि तू बहती नदी सा रूप लिए, मैं खाली बर्तन जैसा हूँ।
जी। हम्म।
तू बहती नदी सा रूप लिए, मैं खाली बर्तन जैसा हूँ। तू पावन है मन भावन है, मैं पापी के मन जैसा हूँ।
हम्म।
तू शांतिमयी करुणा रूपी, अजर अमर अविनाशी है, मैं हाड़ मांस का पुतला हूँ, मिट्टी में धड़कन जैसा हूँ, मिट्टी में धड़कन जैसा हूँ।
हम्म। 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 वाह वाह, बहुत खूब,
एक गज़ल एक शेर के साथ शुरुआत करता हूँ
स्वागत है।
कि मुझे कत्ल करने का क्या तरीका ईजाद किया तूने,
हम्म।
मुझे कत्ल करने का क्या तरीका ईजाद किया तूने कि मैं हिचकियों से मर जाऊं, मुझे इतना याद किया तूने।
हम्म। वाह वाह वाह, क्या बात है। मैं हिचकियों से मर जाऊं, मुझे इतना याद किया तूने। वाह, बहुत खूब,
गज़ल है, चंद शेर है उसके
स्वागत है।
कि एक नज़र का वो बस दीवाना है, एक नज़र का वो बस दीवाना है, अपनी चाहत बयां नहीं करता,
हम्म।
और शर्म आँखों में कुछ ज़्यादा है, शर्म आँखों में कुछ ज़्यादा है, मिलने तक की दुआ
जी।
वाह,
वाह,
नहीं
अच्छा है,
बहुत खूब,
करता। और एक शेर देखिएगा कि इश्क की आग है सुलगने को, इश्क की आग है सुलगने को, जाने क्यों वो हवा नहीं करता।
बढ़िया।
एक शेर बीच में देता हूँ इसके कि बच के रुसवाइयों से निकले हैं, खुद की परछाइयों से निकले हैं,
हम्म।
वाह
हम्म।
बच के रुसवाइयों से निकले हैं, खुद की परछाइयों से निकले हैं, जरा सब्र कर ए तूफ़ानी हवा, हम अभी तन्हाइयों से निकले हैं।
वाह, अच्छा है भाई,
बहुत खूब, वाह वाह वाह,
आगे का शेर देखें कि उसका हर फैसला गवारा है, उसका हर फैसला गवारा है, जो कोई फैसला नहीं करता।
क्या बात है।
अच्छा है, अच्छा है,
और मक्ता देखिएगा कि चांद आगोश में है कौशल के, चांद आगोश में है कौशल के, वो मगर हौसला नहीं करता।
हम्म, वाह।
शुक्रिया, अच्छा है भाई। हाँ हाँ जी, शुक्रिया।
मनोज कुमार की फिल्मों में अक्सर ऐसी सिचुएशन हुआ करती थी। अब फिल्में तो हमें बनानी पड़ेंगी, किशोर जी लिखते इतना बढ़िया हैं। और मैं पढ़ रहा हूँ रमेश सिद्धार्थ का एक मुक्तक, आप सुने कि जंग इंसान की सदियों से यूं ही जारी है,
जंग इंसान की सदियों से यूँ ही जारी है।
जंग इंसान की सदियों से यूँ ही जारी है, सांस बोझिल है तो क्या आस नहीं हारी है।
बहुत अच्छा।
दोनों ही मिलके बनाते हैं जहाँ को सुंदर, मर्द और औरत दोनों ही मिलके बनाते हैं जहाँ को सुंदर।
हम्म।
नर है ताकत और जहन, नर है ताकत और हुनर, नूर हुनर नारी है, नूर हुनर नारी है।
बहुत खूब,
बहुत बढ़िया।
तो ये रमेश सिद्धार्थ रेवाड़ी से janta kavi darbar के श्रोताओं के लिए, दर्शकों के लिए ये बात कह रहे हैं।
बहुत बहुत ही अच्छा। बहुत ही
और हम चल रहे हैं फरीदाबाद की ओर। आज minakshi जी हमारे बीच हैं और जीवन बीमा निगम से आप जुड़ी हैं।
जी, भारतीय जीवन बीमा निगम।
हाँ, और परिवार में भी बहुतों का जीवन इनके साथ जुड़ा है। तो हम चलते हैं minakshi जी की ओर, देखते हैं कि आज फरीदाबाद से हवाएँ क्या लेकर आई हैं minakshi जी के साथ।
धन्यवाद विद्यार्थी जी।
स्वागत है,
एक मुक्तक से अपना परिचय देना चाहूँगी और अपना ही क्या, मैं चाहूँगी कि ये मुक्तक संपूर्ण स्त्री जाति का परिचय बने।
स्वागत है, स्वागत है।
लाख रुकावटें डाले राह में मेरी जमाना, मैं नदी हूँ, मुझे आता है अपना रास्ता बनाना। लाख रुकावटें डाले राह में मेरी जमाना, मैं नदी हूँ, मुझे आता है अपना रास्ता बनाना। खड़ी हूँ तुम्हारे सम्मुख अपनी संपूर्ण जिजीविषा लिए, आजमा लो तूफान, तुम भी चाहो अगर आजमाना।
हम्म,
वाह,
वाह वाह वाह,
वाह वाह वाह, बहुत खूब।
अच्छा है, अच्छा है,
बहुत बढ़िया।
शुक्रिया, शुक्रिया।
अच्छा है।
आ,
अपने नाम का परिचय आपने खूब दिया, बहुत खूब, वाह,
जिजीविषा खूब खूब प्रयोग किया आपने।
जी शुक्रिया। आ, एक मुक्तक मैं स्त्री के संघर्ष के नाम देना चाहूँगी।
स्वागत।
स्त्री समाज में जो संघर्ष करती है और उसकी क्या स्थिति रहती है, देखिएगा। ना इसके ना उसके ना तुम्हारे ही इशारों पर चली हूँ, मैं तो फकत वक्त के बहते धारों पर चली हूँ।
हम्म
पलकों पर सहेजे हुए शबनम के कतरे, कदम दर कदम यहाँ शरारों पर चली हूँ,
हम्म जी,
बहुत बढ़िया।
कदम दर कदम यहाँ शरारों पर चली हूँ।
हम्म
और उसकी संघर्ष की इस यात्रा में वो कई बार आहत होती है, गिरती है, संभलती है, किंतु हारती नहीं है कभी।
हम्म
और इसी भाव को मैंने पिरोना चाहा है। देखिए इन चार पंक्तियों में कि स्त्री क्या है।
स्वागत है।
कभी शबनम तो कभी बनी चिंगारी हूँ, कभी शबनम तो कभी बनी चिंगारी हूँ, मुश्किलों से नहीं किसी भी हाल में हारी हूँ।
बहुत खूब।
हम्म
वक्त पड़े तो तूफानों के रुख मोड़ दूँ, अबला नहीं मैं सबला नारी हूँ,
बहुत खूब।
वाह, अच्छा है, आज के
अबला नहीं मैं सबला नारी हूँ।
वाह वाह वाह।
संदर्भ में अच्छा है।
और देखिए, जब भी हम स्त्रियाँ अपनी बात करती हैं, समाज उसे स्त्री विमर्श कहता है और समझता है कि ये पुरुष विरोधी हैं।
हम्म
तो मैं यहाँ स्पष्ट करना चाहूँगी कि स्त्री विमर्श का अर्थ पुरुष विरोध नहीं है।
जी जी।
स्त्री का पुरुष से कोई विरोध नहीं है, कोई झगड़ा नहीं है। सिर्फ चाह है तो एक छोटी सी चाह, अपनी अस्मिता की, अपनी पहचान की, अपने अस्तित्व की पहचान की चाह।
चार पंक्तियों में इसी भाव को देखिए, आपके सामने रख रही हूँ।
जी। जी जी।
नहीं चाहती किसी को दबाना, झुकाना या गिराना।
हम्म।
स्त्री क्या चाहती है? नहीं चाहती किसी को दबाना, झुकाना या गिराना, चाहती हूँ तो दुनिया को बस यही जताना कि अपनी रची और तुम्हारी अधिकृत इस दुनिया में औरत चाहती है तो सिर्फ अपनी पहचान बनाना, चाहती है तो सिर्फ अपनी पहचान बनाना।
हम्म। जी। बहुत खूब।
और देखिएगा कि हम ये पहचान कैसे बना सकती हैं। हमें इसके लिए स्त्रियों को, सभी स्त्रियों का मैं आह्वान करती हूँ कि जब तक हम एकजुट नहीं होंगी तो समस्या नहीं सुलझेगी।
अब
इसी भाव को इस मुक्तक में व्याख्यात किया है। मत समझो, सभी स्त्रियों से कह रही हूँ मैं, मत समझो कि हम तुम अकेली हैं, संग है एक दूजे के जो कलाई संग हथेली है।
वाह वाह वाह।
संग है एक दूजे के जो कलाई संग हथेली है, मिलकर करेंगी हल जीवन की मुश्किलों को, मैं तेरी सहेली हूँ तू मेरी सहेली है,
बहुत बढ़िया।
हम्म।
मैं तेरी सहेली हूँ तू मेरी सहेली है।
हम्म।
और सभी स्त्रियों को मैं यही संदेश देना चाहूँगी कुछ पंक्तियों के माध्यम से कि अश्क बहाओगी तो हंसेगी दुनिया, अश्क बहाओगी तो हंसेगी दुनिया, गर मुस्कुराओगी तो जलेगी दुनिया, हाथ थमाओगी तो लड़ेगी ये दुनिया, हाथ थमाओगी तो छलेगी ये दुनिया, हाथ छुड़ाओगी तो लड़ेगी ये दुनिया, किंतु कुछ बनकर दिखाओगी तो यकीनन तुम्हारे पीछे पीछे चलेगी ये दुनिया, तो यकीनन तुम्हारे पीछे पीछे चलेगी दुनिया।
हम्म। वाह वाह वाह, बहुत खूब। यकीनन, बिल्कुल।
यही संदेश मेरा स्त्री जाति के नाम है आज के दिन। और एक छोटी सी कविता मैं रखना चाहूँगी कि स्त्री क्या चाहती है, कैसा संबंध चाहती है पुरुष से।
जी। स्वागत।
शीर्षक है क्या तुम बनोगे मेरे आकाश।
हम्म।
प्रस्तुत है कविता। बख्शीश की तरह दी हुई तुम्हारी दो गज जमीन के बदले खोना नहीं चाहती मैं अपना पूरा का पूरा आकाश।
वाह वाह वाह, क्या पंक्तियाँ भाई,
बख्शीश की तरह दी हुई तुम्हारी दो गज जमीन के बदले खोना नहीं चाहती मैं अपना पूरा का पूरा आकाश।
वाह।
नहीं नहीं मुझे स्वीकार्य नहीं, नहीं नहीं मुझे स्वीकार्य नहीं तुम्हारा शर्तों और वर्जनाओं से भरा प्रेम अनुबंध। मेरा अस्तित्व विस्तार चाहता है, मेरा अस्तित्व विस्तार चाहता है, जंजीरें नहीं।
वाह।
मैं जीवन को टुकड़ों टुकड़ों में नहीं जीना चाहती हूँ, पूरा का पूरा एक साथ। मैं जीवन को टुकड़ों टुकड़ों में नहीं जीना चाहती हूँ, पूरा का पूरा एक साथ।
बहुत खूब। एक साथ।
हाँ बांट सकती हूँ मैं तुम्हारे साथ अपना आसमान, हाँ बांट सकती हूँ मैं तुम्हारे साथ अपना आसमान, मगर सौंप कर तुम्हें अपने पंख अपनी उड़ान नहीं दे सकती।
मगर
वाह
क्या बात है।
सौंप कर तुम्हें अपने पंख अपनी उड़ान नहीं दे सकती।
भाई वाह, क्या पंक्ति आई है।
मेरे अंदर बिल्कुल बिल्कुल सांसों की तरह ही उगती है कविता, मुझमें बहती है मुझे बहाती हुई
हम्म।
हम्म।
प्रेम सरिता।
वाह।
वाह
मुझमें बहती है मुझे बहाती हुई प्रेम सरिता।
हम्म। हम्म।
नदी बन पहुंच सकती हूँ मैं तुम तक, नदी बन पहुंच सकती हूँ मैं तुम तक, किंतु पहले तुम्हें सागर होना होगा,
वाह,
वाह।
किंतु पहले तुम्हें सागर होना होगा।
अच्छी अच्छी कविता है।
वो पौधा नहीं हूँ मैं जो पकड़ ले अपनी जड़ें।
वाह।
आ, मेरी दादी भी कहा करती थी, और समाज स्त्रियों को कहता है कि लड़कियां तो बिच्छू बूटी होती हैं, कहीं उखाड़ो कहीं लगा दो। वही भाव है कविता में। वो पौधा नहीं हूँ मैं जो पकड़ ले अपनी जड़ें, कहीं भी किसी भी मिट्टी में। आकाश कुसुम हूँ मैं तो, खिल सकती हूँ मैं तुम में भी, क्या तुम बनोगे मेरे आकाश।
वाह।
वाह भाई वाह, बहुत बहुत अच्छी कविता है minakshi जी, बधाई हो उसके लिए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत खूब।
शुक्रिया।
बहुत
तो मित्रों, फरीदाबाद से चली काव्य सरिता यानी minakshi की कविता, minakshi जी जी वैसे सबने सुनी उनकी बात, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले हम थे जयपुर, आप पहुंचते हैं जोधपुर। फानी जोधपुरी महिलाओं के बारे में क्या कहते हैं, ज़रा उनके अल्फाज सुनिए कि कुदरत है अगर नज़्म तो उन्वान है औरत,
जी
वाह।
जी
कुदरत है अगर नज़्म तो उन्वान है औरत, हर जात हर जात की दरअसल निगाहबान है औरत, मरियम कहीं, ज़हरा कहीं, दुर्गा कहीं, सीता।
जी।